नमस्कार, आप सभी को स्वाद कढ़ाई का चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बना रहे हैं राजस्थान की बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध मिर्चें। जी हाँ, इसे मिर्ची वड़ा भी कहते हैं और भरवा मिर्ची भी कहते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में दिए हुए बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कि हर नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँचे। तो देखिए, सबसे पहले हमने लिया है एक कप बेसन और बेसन में डाल दिया है आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच हींग। अब इन चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। पहले हम मिर्च डाल देते हैं, तो हमने इसमें ऐड की है मिर्च, नमक। ये आप अपने स्वाद अनुसार इसमें डालिए और थोड़ा सा अच्छा टेक्सचर देने के लिए इसमें हमने हल्दी भी ऐड कर ली है। इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे और मिलाने के लिए इसमें बिल्कुल भी लम्प्स नहीं होने चाहिए, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आप बहुत अच्छी तरीके से सारे लम्प्स हटा देंगे। और ये देखिए, मैं इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ कि इस तरीके से एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए और एकदम गाढ़ा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि बेसन की लेयर जो है वो बहुत मोटी हो जाती है। तो अब हम इसको एक बार और अच्छी तरीके से मिला लेंगे और देखिए फ्लो कंसिस्टेंसी में ये आ गया है। इसको रख देते हैं एक साइड। अब हमने लिया है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, दो लाल सॉरी हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा, दस बारह काली मिर्च। इन सबको हम मोटा-मोटा कूट लेंगे, क्योंकि अगर हम इसको मिक्सी में चलाते हैं तो मिक्सी में चलाने के बाद क्या होता है, ये बहुत ही फाइन पेस्ट बन जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। हमें चाहिए दरदरा पिसा हुआ। ये देखिए इस तरीके से एक चम्मच घी के अंदर हमने ये सारा दरदरा जो हमने मसाला तैयार किया है उसको डाल देंगे और थोड़ी सी हींग डालने के बाद बिल्कुल मंदी आंच पर इसको भुनने देंगे। तो ये देखिए, ये भुनना शुरू हो गया है। तेज़ आंच बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि तेज़ आंच करते ही सारा मसाला जल जाएगा। थोड़ी सी हल्दी हमने इसमें ऐड कर दी है, साथ में ऐड कर दिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच नमक, क्योंकि मिर्च जो है वो हमने अभी पीस ली थी तो इसलिए उसमें भी फ्लेवर आ जाएगा, तो ज़्यादा मिर्च का ऐड इस्तेमाल नहीं करेंगे। और ये देखिए अच्छी तरीके से मंदी ही आंच पर इसको हम भून लेंगे। और भूनने के लिए हमने थोड़ा सा पेशेंस रखना है, जिससे कि ये सारा का सारा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा और भुन भी जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से ये भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। ये आधा किलो आलू हैं और ये हमने उबाल लिए हैं। और उबालने के बाद देखिए इस तरीके से या तो हाथ से फोड़ लीजिए और नहीं तो आप अलग से इसको फोड़ के भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कद्दूकस नहीं कीजिएगा। कद्दूकस से बहुत ही ज़्यादा पिट्ठी जो है वो बहुत ही महीन बन जाती है, जो फ्लेवर अच्छा नहीं देती है। तो इस तरीके से हमारी पिट्ठी हो गई है तैयार। एक अलग प्लेट में इसलिए निकाल लेते हैं क्योंकि इसको ठंडा होने देंगे।
तो ये हमने हरा धनिया इसमें मिलाकर अच्छी तरीके से ऐड कर दिया है। और अब देखिए मिर्ची भरना आप ज़रूर ध्यान से देखिएगा। तो ये हमने इसमें भर दिए अंदर से आलू। अब अंदर आलू भरने के बाद अगर मोटी वाली मिर्चें हैं ना तो सिर्फ आप अंदर अंदर भर के भी चला सकते हैं, लेकिन हमारे पास मीडियम वाली मिर्चें हैं तो जिसके लिए आप देखिए ऊपर से भी हम एक लेयर आलू की पिट्ठी की बनाएंगे। मोटी लेयर बिल्कुल नहीं बनानी है, बिल्कुल पतली पतली लेयर बनानी है। और थोड़ा थोड़ा जहाँ जहाँ से आपको दिखे ना कि नहीं हो रहा है वहाँ वहाँ आप थोड़ी थोड़ी पिट्ठी लगाते जाइए और इस तरीके से सारी कोटिंग चढ़ा दीजिए। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से करना है, हाथों में भारीपन बिल्कुल नहीं रखना, बस इस तरीके से कवर करते जाइए और इसको भरते जाइए। ये लीजिए, ये तैयार इस तरीके से हम सारे पीस जो हैं वो बिल्कुल पिट्ठियाँ भर भर कर तैयार कर लेंगे, ताकि जब हमारी तलने की बारी आए तो हमें बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। ये देखिए सेकंड मिर्च भी तैयार हो गई है और उधर तेल गरम हो रहा है हमारा, क्योंकि बाकी चीज़ें हमारी सारी तैयार है तो हमने तेल गरम करने के लिए रख दिया था और उसके बाद हम इसको मिर्ची को भरवा बनाने के लिए लग गए हैं। अब सारी मिर्चियाँ इसी तरीके से तैयार कर लेंगे हम और बेसन के अंदर डीप करके और हम पैन में छोड़ देंगे। तो ये देखिए दो, दोनों तरफ से घुमा कर बड़े आराम से दोनों तरफ से डीप हो जाएगी। प्रेशर बिल्कुल नहीं देना है, क्योंकि अगर आप पूरा पकड़ने की कोशिश करेंगे ना तो ये आलू जो पिट्ठी है वो छूट सकती है। तो डंडी का इस्तेमाल करें, डंडी से बिल्कुल हल्के हाथ से ये चारों तरफ से कोटिंग हो गई है। अगर नहीं समझ आया तो एक बार आप देख लीजिए कि किस तरीके से हमने इसको किया है। ये देखिए बस, और पकड़ा जो है वो सिर्फ डंडी पकड़ी है, एक्स्ट्रा जो बेसन है उसको गिरने देंगे नहीं तो वो कढ़ाई में जैसे छींटे हो जाती है ना वो हो जाएंगी, तो वो नहीं होने देना है। अब बस इस तरीके से, और ये देखिए तैयार हो गई है, इसको निकाल लेंगे। तो आप ज़रूर बताइएगा कि ये आपको बड़ी बड़े कह लो मिर्ची वड़ा कह लो या फिर मिर्ची पकौड़ा कह लो, जो भी कहिए, लेकिन आप ज़रूर बताइएगा कि आपने इसको ट्राई किया, और अगर ट्राई किया है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि किस तरीके से आपको फ्लेवर मिला है और आपको बनाने के बाद तसल्ली हुई कि आपने भी एक अच्छा फ्लेवर बनाया है। तो मुझे ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। फिर जाते जाते मैं यही कहूँगी कि चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे कि हमारे, और साथ में नोटिफिकेशन ज़रूर बेल दबा देना, उससे हमारी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाएगी। और हम मिलेंगे अगली वीडियो में, फिर मिलते हैं, बाय।